सर्वेभ्यो नमः। devvani sanskritam यूट्यूब चलदृश्यं प्रति भवतां भवतीनां च हार्दं स्वागतम्। devvani sanskritam यूट्यूब चैनल में आप सभी का हार्दिक अभिनंदन है। आइए मित्रों, तर्कसंग्रह को पढ़ रहे हैं। इसकी 24 कक्षाएँ आपको पढ़ा दी गई हैं। 25वीं कक्षा को आज पढ़ेंगे, ठीक है। प्लेलिस्ट में कॉलम बना हुआ है तर्कसंग्रह, उस पर क्लिक करके आप सभी कक्षाओं को पढ़ सकते हैं। चलिएगा आगे चलते हैं। पुस्तक है तो पुस्तक को ओपन कर लीजिएगा मित्रों। गत कक्षा में मैंने आपको तीन गुण पढ़ाए थे। क्या पढ़ाए थे? तीन गुण। एक गुण पढ़ाया था आपको विभागः, ठीक है, और दूसरा गुण था पर, और तीसरा गुण था आ, वो दूसरा गुण था परत्व, और तीसरा गुण था अपरत्व। इन तीन विभाग, परत्व, अपरत्व, तीन गुणों को हमने पढ़ लिया, ठीक है। अब इसके आगे हमारा गुण आ रहा है गुरुत्व निरूपणम। गुरुत्व, इसको हम हिंदी में कह सकते हैं भारीपन। भारीपन को ही संस्कृत भाषा में कहते हैं गुरुत्व, ठीक है। ये गुरुत्व गुण क्या है, इसको समझने के लिए थोड़ी सी तो आपको शक्ति लगानी पड़ेगी, थोड़ा अपनी बुद्धि पर आपको विशेष दबाव लगाना होगा। थोड़ा सा सरलता से आप ऐसे ढीले से समझेंगे तो समझ में नहीं आएगा, क्योंकि और मुझे भी समझाने में बहुत शक्ति का प्रयोग करना है, परंतु मुझे विश्वास है कि आप पूरा समझ जाएँगे कि गुरुत्व गुण किसको कहते हैं, ठीक है। न्याय दर्शन में या वैशेषिक दर्शन में, इन दर्शनों के सिद्धांत में गुरुत्व गुण की क्या परिभाषा है, क्या लक्षण है, ठीक है। आइएगा देखते हैं श्रीमद अन्नम भट्ट जी महाराज क्या कहते हैं। ये कहते हैं आद्य पतना समवायि कारणम गुरुत्वम पृथ्वी जल वृत्ति। वैसे तो देखने में सरल लग रहा है। कह रहे हैं कि आद्य पतनम माने किसी किसी भी पदार्थ की आदि माने प्रारंभ की जो पतन क्रिया है, पतन माने गिरना क्रिया है, आद्य का अर्थ है प्रारंभिक, प्रारंभिक पतन रूपी जो क्रिया है उस क्रिया का असमवायी कारणम, जो असमवायी कारण होता है उसको ही गुरुत्वम गुरुत्व गुण कहा जाता है। वैसे तो आपको तो ऐसा तो समझ में आ गया कि किसी भी वस्तु के आद्य पतन माने प्रारंभिक पतन रूपी क्रिया का जो असमवायी कारण होता है वो गुरुत्व होता है। परंतु बात बनी नहीं अभी कि असमवायी कारण क्या होता है, ये तो आपको समझ में आ गया कि देखिएगा ये है, ये पेन है, इस पेन को मैंने यहां से छोड़ दिया, गिर गया। तो ये जब पेन मैंने छोड़ा तो जब जब गिरने लगा तो आदि क्षण में, आदि क्षण में माने आदि माने प्रारंभिक क्षण में इसकी जो पतन रूपी क्रिया हुई है, उस वो पतन रूपी क्रिया का कारण माने असाधारण कारण जिसको कहते हैं, यहाँ क्या है वो असमवायी कारण है। हम असाधारण कारण नहीं कहें यहाँ पर तो ठीक है, असमवायी कारण माने इसका जो गिरने का प्रारंभिक प्रारंभिक पतन का जो गिरने का जो आ, असमवायी कारण है उसको ही गुरुत्व कहते हैं, अर्थात वो गुरुत्व ही गिरने में निमित्त है, वो असमवायी कारण ही गिरने में निमित्त है, और वही क्या है, गुरुत्व का गुरुत्व गुण है। गुरुत्व गुण इसके अंदर है तभी ये गिर रहा है, नहीं तो गिरेगा ही नहीं। जिनके अंदर गुरुत्व गुण नहीं होता है वो गिरते नहीं हैं, ये सिद्धांत भी निकल के आ गया। बहुत सारे लोग कहते हैं ग्रेविटेशन का जो सिद्धांत है वो विदेश से मिला है। नहीं भाई, यहाँ पर तो लाखों करोड़ों वर्ष पूर्व से ग्रेविटेशन का सिद्धांत चला आ रहा था। हमारे पूर्वजों को ये ज्ञात था कि इसके अंदर कुछ है, ऐसी चीज़ है, माने इसके अंदर तब जो भी जिसको हम बताएँगे अभी कि जिससे कारण गिरता है, ये नीचे गिरता है, ऊपर फेंकते हैं तो भी नीचे आ जाता है। <laughs> ऐसा क्या है? तो वही है गुरुत्व। अब इसको विस्तार से समझना है। तीन कारण होते हैं। अब पहले तो हमको असमवायी कारण समझना होगा। असमवायी कारण होता क्या है? असमवायी कारण आगे बताया जाएगा, थोड़ा सा हम और कुछ दिन बाद उसको पढ़ेंगे। कारण तीन होते हैं। एक होता है समवायी कारणम, एक होता है असमवायी कारणम और एक होता है निमित्त कारणम। यहाँ इस शास्त्र में यही पढ़ेंगे। क्या है? एक है ये समवायी कारण, ठीक है, ये आ हटा देंगे, और दूसरा है क्या? असमवायी कारण। दो तो मैंने इसी में समझा दिए, एक समवायी कारणम और एक असमवायी कारणम, और एक तीसरा है निमित्त कारण। ये तीनों कारण आपको आगे इसी शास्त्र के अंदर पढ़ाए जाएँगे, ठीक है। ये आपको यहाँ पर पढ़ाया जाएगा आगे, ये इस पुस्तक में आ, ये कारणम त्रिविधम, इस पुस्तक में यदि है आपके पास में तो 141, 141 में पेज पर है। कारणम त्रिविधम, कारण तीन होते हैं, समवायी, असमवायी और निमित्त, ठीक है। वहां विस्तार से पढ़ेंगे। अभी यहाँ पर असमवायी कारण की चर्चा आ गई है, तो असमवायी कारण को हमें पढ़ना ही पड़ेगा, समझना ही होगा, तभी आपको ये परिभाषा लक्षण गुरुत्व का समझ आएगा ठीक से। समवायी कारण को अभी नहीं पढ़ेंगे, निमित्त कारण को भी नहीं अभी पढ़ेंगे, ठीक है। असमवायी कारण की यहाँ पर जो परिभाषा दी है, लक्षण दिया है, वो यहाँ पर दिया है 145 पेज पर, ठीक है। इसमें सूक्ष्म बुद्धि लगानी पड़ेगी हमको। आइएगा बोर्ड पर आ जाते हैं थोड़ा, ठीक है। असमवायी कारण, ठीक है? असमवायी कारण की यहाँ आप इसमें तर्कसंग्रह में परिभाषा देखेंगे, उसको पढ़ लीजिए, मैं बता देता हूँ, सुन लीजिएगा। कार्येण कारणेन वा सह एकस्मिन् अर्थे समवेतम सत कारणम असमवायी कारणम। ठीक है? उदाहरण से समझेंगे। कार्य के साथ अथवा कारण के साथ एकस्मिन अर्थे माने एक ही पदा, एक ही द्रव्य में, एकस्मिन अर्थ माने एक ही वस्तु में, समवेतम समवेतम माने समवाय संबंध से, सत्य माने होता हुआ जो कारण होता है, जो कारण होता है उसको बोलते हैं असमवायी कारण। ये तो हिंदी, परंतु उदाहरण के बिना समझ में नहीं आएगा ये। यहाँ देखिएगा, तंतु संयोग पटस्य, यहाँ देखिएगा, समझिएगा, यहाँ उदाहरण दिया है इसका। का हम देखते हैं इसका, आ, एक दिया तंतु संयोग, तंतु संयोग पटस्य, तंतु संयोग पटस्य, ठीक है, तंतु संयोग संयोग पटस्य। और एक उदाहरण दिया तंतु रूपम पटगत रूपस्य च। <laughs> इसको हम छोड़ेंगे अभी, बस इतना समझ लीजिएगा। अब यहाँ पर ये बताना चाह रहे हैं कि पट का, पट का अर्थ होता है चटाई, मैट, जो बिछाने वाली चटाई। चटाई का असमवायी कारण क्या है? तंतु संयोग। पट का क्या है? पट का तंतु संयोग क्या है? असमवायी कारण है ये। ध्यान दीजिए, क्या है ये? असमवायी कारण। ये क्या हुआ? पट का, चटाई का असमवायी कारण है ये।
ठीक है। असमवायी कारण की परिभाषा इसको हम कैसे समझेंगे? इन्होंने कहा कि कार्येण सह, माने कार्य के साथ एकस्मिन अर्थे, माने एक ही वस्तु में, द्रव्य में समवेतम समवेतम का अर्थ है समवाय संबंध से। समवाय संबंध का अर्थ है नित्य संबंध से। वर्तमान होता हुआ जो कारण, उसको बोलते हैं असमवायी कारण। अब इसमें तंतु संयोग पटस्य में तीन चीज़ें हैं। अब ये समझना है आपको। क्या है? तीन चीज़ें हैं, देखिएगा। पहला है तंतु। तंतु का अर्थ होता है धागे। जो धागे, जो कपड़ा आदि बुना जाता है, उसके जो धागे, ठीक है। एक हो गया तंतु और दूसरा है तंतुओं का संयोग, माने तंतु संयोग, ध्यान दीजिएगा, ठीक है। और तीसरा है पट। पट माने चटाई, समझ लीजिएगा, बहुत गहरा सिद्धांत है आपको आनंद आएगा, समझ में आएगा तो। ये हो गया नंबर एक तंतु और नंबर दो तंतु संयोग और नंबर तीन चटाई, पट। ठीक है। क्या होता है? तंतु पहले होते हैं, धागे पहले होते हैं, फिर धागों का संयोग होता है, आपस में जुड़ते हैं, उनके अंदर संयोग गुण आ जाता है, तब फिर क्या पट तैयार हो जाता है, चटाई तैयार हो जाती है। समझ में आया? पहले धागे, फिर धागों का संयोग, फिर धागों के संयोग से चटाई तैयार होती है, मैट तैयार होती है। अब यहाँ पर इसको क्या कहा? असमवायी कारण। परिभाषा दी कि कार्य के साथ, ध्यान दीजिए, कार्य के साथ एक ही अर्थ में, माने एक ही पदार्थ द्रव्य में, वस्तु में जो समवेत हुआ, नित्य संबंध से रहता हुआ, नित्य संबंध से रहता हुआ जो कारण होता है वह असमवायी कारण कहलाता है। आप समझिएगा, यहाँ पर ये तंतु हैं, ये क्या है? तंतु मान लीजिएगा, ये तंतु मैंने बना दिया लंबे लंबे, ठीक है? ये धागे हैं, ये धागे हैं, ठीक है? आ, या हम ये धागे ऐसे बनाते हैं, थोड़े से रस्सी के समान बनाते हैं ऐसे। ये क्या है? धागे, ठीक है? ये धागे तंतु हैं। अब देखिएगा, अब क्या है? पट। पट और तंतु का संयोग किन में रह रहा है? ये धागे जब जुड़ जाते हैं, इनमें संयोग कर लेते हैं, तो ये क्या है? इसको पट बोलने लगते हैं, चटाई चटाई बोलने लगते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर परिभाषा असमवायी कारण की क्या दे रहे हैं ये ये कि कार्येण, ये पट क्या है भाई? तंतुओं के संयोग से जो तैयार हो जो तैयार हो रहा है वो कार्य हो गया, कार्य हो गया। ये क्या हो गया? कार्य है ये। ये क्या है? कार्य। तो यहाँ का कार्येण सह, हम कारण का नहीं दे रहे, कार्य दे, कार्येण सह एकस्मिन अर्थे, एकस्मिन अर्थे समवेतम सत, माने कार्य के साथ, कार्य के साथ, ये कार्य इसके साथ एकस्मिन अर्थे, एकस्मिन अर्थे का अर्थ है ये तंतु रूप अर्थ, ये तंतु तंतु हैं, इन तंतुओं में पट जो का, कार्य है ये जो इस तंतु में ही रहता है। कार्य का अर्थ है माने कारण से बन करके तैयार कोई वस्तु, ठीक है। तो ये जब हमने इसमें, तो इसमें और ये तंतुओं का संयोग, तंतुओं का संयोग भी किसमें रह रहा है? तंतुओं में रह रहा है, धागों में रह रहा है, ठीक है। तंतुओं का संयोग इस का, कार्य रूपी जो पट तैयार हो रहा है, इसमें हम ऐसे ऐसे धागे भी डाल देंगे, ऐसे ऐसे भी, ठीक है, संयोग हो गया आपस में। तो संयोग उस कार्य के साथ में तंतु मन तंतुओं के अंदर रह रहा है। तो क्या हुआ? एकस्मिन अर्थे यत समवेतम कारणम, समवेत नित्य संबंध से ये चटाई तैयार हो गई है, तो इसमें तंतुओं का संयोग क्या है? नित्य संबंध, नित्य संयोग है।
नित्य संयोग है, जब तक पट है तब तक संयोग बना ही रहेगा। ठीक है? तो अब क्या है, इस कार्य के साथ ये तंतुओं का जो संयोग है, वह तंतुओं में रह रहा है। इसलिए यहाँ पर ये तंतु संयोग तंतु संयोग कैसा कारण बना है, पटके का पट रूपी कार्य में असमवायी कारण। क्या है? असमवायी कारण बन रहा है। इसको बोलते हैं असमवायी कारण। अभी मैं इस बात को समझ सकता हूँ, आपको अभी ये सौ प्रतिशत समझ में नहीं आएगा, परंतु इसको अभी मैं समझा रहा हूँ, फिर जब इसको पढ़ेंगे असमवायी कारण, समवायी कारण और निमित्त कारण, तब आपको पूरा समझ में आएगा। परंतु अभी जितना भी समझ में आ जाए उतना देखना है। अब आपको समझना है कि पटरूपी कार्य पट तंतु तंतु रूपी एक पदार्थ में एक अर्थ में, एक अर्थ में ये बहुत सारे तंतु, एक तंतु नहीं लेना, तंतु का अर्थ बहुत सारे तंतु। तो तंतुओं में जो पट, जो कार्य है, कार्य के साथ में रहने वाला जो कारण होता है नित्य संबंध से, समवाय संबंध से, तो उस कारण को तंतुओं का संयोग कारण है। तंतुओं का संयोग हो रहा है तभी तो ये पट तैयार हो रहा है, पट तैयार हो रहा है। ये तंतुओं का संयोग नहीं होगा तो पट नहीं बनेगा, चटाई नहीं बनेगी। तो ये क्या हो गया? असमवायी कारण, और ये हो गया आधार, अधिकरण, क्योंकि पट और तंतुओं का संयोग तंतु में रहते हैं। ठीक है, तो एक ही अर्थ में, माने एक प्रकार के ही अर्थ में वो संयोग, वो जो जो कारण है वो कार्य के साथ रहे। और इसी प्रकार से आगे वहाँ और दिया है कारण के साथ भी, कारण के साथ अभी हमें नहीं समझना है, कारण के साथ नहीं समझना है। अब इतने से आपको, अब आपने असमवायी कारण समझ लिया है इतना, अब हम वहाँ घटाएँगे। कहाँ घटाएँगे? जहाँ पढ़ रहे थे। ठीक है, आइएगा, अब देखिएगा, अब यहाँ पर हमारे पास में क्या क्या है। एक है यहाँ पर हमारे पास में पतन क्रिया। क्या है? पतन क्रिया। अच्छा, अभी ये आगे की पंक्ति और पढ़नी पड़ेगी हमको।
पृथ्वी जल वृत्ति, ये पढ़ दिया। ये जो गुरुत्व रहता है पृथ्वी माने पार्थिव पदार्थों में पदार्थों में और जल, जलीय पदार्थों में रहता है। अन्य माने पृथ्वी और जल में ही रहता है ये गुरुत्व। अग्नि में, वायु में, आकाश में, काल, दिक, मन आदि में नहीं होता है। आत्मा आदि में ये गुरुत्व नहीं होता है। पार्थ, पृथ्वी माने पार्थिव, जो नित्य रूपी पृथ्वी और अनित्य रूपी पृथ्वी दोनों में रहता है। ऐसे जल, नित्य रूपी जल और अनित्य रूपी जल दोनों में रहता है, यानी कार्य जल और अनित्य जल। अब देखिएगा, अब मानिएगा हमने यहाँ पर ये पृथ्वी, हमने पृथ्वी ले ली। पृथ्वी का अर्थ हम मानेंगे पट। क्या है? पट। जो चटाई है ये क्या है वास्तव में? पार्थिवी तो तत्व है ये, ये, ये पार्थिव है वास्तव में, ये पार्थिव में आएगा, ये कार्य पार्थिव में, पार्थिव में, ठीक है। तो ये क्या है? पट। ये हो गया आपका, यहां देखिएगा, ये हो गया यहां आपका पट है जो, अच्छा, और, और क्या है यहां पर एक है आपका आद्य पतन क्रिया। आद्य नहीं लेंगे हम, केवल पतन क्रिया लेंगे, पतन क्रिया, ठीक है। ये पतन क्रिया हो गई। और एक हो गया क्या? असमवायी कारण। यहां पर जो असमवायी कारण यहां पर क्या है? भारीपन। ये हो गया भारीपन, ठीक है। यहां पर भी तीन हो गए, ध्यान दीजिएगा, यहां पर भी तीन हो गए। अब वहां से घटाना है हमको कि ये पट है माने चटाई है, इस चटाई में पतन क्रिया, ये क्या है? पतन क्रिया। तो यहां पर ये जो पट है ये तो है आधार, क्या है? आधार। और ये पतन क्रिया, पतन क्रिया क्या है? ये कार्य है, ध्यान रखिएगा, ये क्या है? कार्य। ये पतन क्रिया माने कार्य माने ये बन रहा है। और भारीपन, भारीपन आप समझ गए होंगे, भारीपन, भारी नहीं, भारीपन, ये है गुण।
ये पट है, जब पट गिरता है, चटाई गिरती है, तो ये जो पतन क्रिया है, पतन क्रिया कहाँ पर रहती है? इसके अंदर रहती है, पट के अंदर रहती है। भाई पट के अंदर रहती है पतन क्रिया, पट से अलग तो नहीं होती। तो चटाई गिरती है तो पतन क्रिया कहाँ रहती है? पट में। और भारीपन, ध्यान रखिएगा, भारीपन, भारीपन भी कहाँ रहता है? चटाई में रहता है। पतन क्रिया में भारीपन नहीं होता। भारीपन, भारीपन कहाँ रहता है? पट में। अब ये तो हो गया कार्य और ये हो गया आपका अधिकरण, आधार। अब इसके साथ में रहने वाला जो कारण पतन कार्य को उत्पन्न होने में, माने पट के अंदर पतन क्रिया होने में कारण क्या है? भारीपन। क्या है? भारीपन। तो भारीपन, भारीपन क्या हो गया? असमवायी कारण। क्या हो गया? पतन क्रिया। यहाँ अभी इसको छोड़ दीजिएगा, आद्य को छोड़ दिया। पतन क्रिया का असमवायी कारण क्या हो गया? भारीपन। इस भारीपन, भारीपन को ही क्या कहते हैं? गुरुत्वम। क्या ऐसा मान लें? नहीं। भारीपन को क्या कहते हैं? कह रहे हैं कि पतन क्रिया, पतन क्रिया भी कई प्रकार की होती है, अभी बता देंगे आपको। पतन क्रिया के साथ में एक विशेषण जोड़ा, क्या जोड़ा? आद्य। आद्य का अर्थ है प्रारंभिक, माने प्रारंभिक, माने आद्य का अर्थ है प्रारंभिक। प्रारंभिक क्या है? पतन क्रिया, माने आदि क्षण में होने वाली जो पतन क्रिया, माने पतन क्रिया कार्य, पतन क्रिया रूपी कार्य है, पतन रूपी क्रिया कार्य का जो असमवायी कारण, असमवायी कारण क्या है? भारीपन। वो भारीपन को ही क्या कहते हैं? गुरुत्वम, गुरुत्व गुण कहते हैं। समझ में आ गया? अब क्लियर होना चाहिए, ठीक है। अब कह रहे हैं कि वो कहाँ रहता है जी? तो वो कहा पृथ्वी और जलवृत्ति, माने पार्थिव पदार्थों में और जलीय पदार्थों में ही रहता है, ये ध्यान देंगे। पतन क्रिया, पतन का क्रिया का अर्थ है नीचे को गिरना।
नीचे को गिरना जो पतन रूपी क्रिया है, वो कहाँ कार्य पतन रूपी क्रिया कार्य है, वो कहाँ रहता है? वो उसका असमवायी कारण, उसका असमवायी कारण कहाँ रहता है? पृथ्वी में, पार्थिव पदार्थों में, जलीय पदार्थों में। इसलिए उस गुरुत्व गुण के होने के कारण से ही पार्थिव पदार्थ नीचे को ही आ जाते हैं। आप पार्थिव पदार्थ द्रव्य को किसी को भी ऊपर फेंकिएगा, ऊपर को फेंकिएगा तो कुछ कुछ देर तक तो ऊपर जाएगी, पर अंततः फिर पतन क्रिया आरंभ हो जाएगी, क्योंकि उसके अंदर गुरुत्व है, उसके अंदर गुरुत्व है, ठीक है। और ऐसे ही जल का है, जल पहाड़ों पर नहीं चढ़ता, उल्टा पहाड़ों से नीचे आता है, नदियों में बह करके आता है, क्योंकि उसके अंदर गुरुत्व गुण है। अग्नि अग्नि नीचे को नहीं चलती, अग्नि ऊपर को चलती है, क्योंकि उसके अंदर गुरुत्व गुण नहीं है। वायु वायु नीचे को जमीन में नहीं जाती है, वायु या तो तिरछी चलती है, ऊपर को चलती है, ठीक है। तो वायु में भी गुरुत्व गुण नहीं है, आकाश में तो है ही नहीं, ठीक है। तो गुरुत्व गुण की ये पहचान बताई, ठीक है, कि आद्य पतन असमवायी कारण गुरुत्वम। अब क्या है समझिएगा, ये पेन है, यदि पेन गिर करके यहां तक आता है, यहां से गिर के यहां तक आता है, तो इसमें प्रारंभिक क्षण में जो पतन क्रिया है उसके असमवायी कारण को यहां गुरुत्व कहा गया है। उसके बाद उसके बाद उसमें जो दूसरा पतन होता है, हजारों पतन हो जाते हैं, माने एक एक क्षण क्षण में पतन की क्रिया बदलती रहती है। तो प्रारंभिक पतन को तो इन्होंने कह दिया वो गुरुत्व उसका कारण होता है, ठीक है। परंतु जो बाद के पतन होते हैं, गिरना होते हैं, मानिएगा एक क्रिया फिर नीचे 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 जाएगी, तो इसमें अब गुरुत्व कारण नहीं माना जाएगा। गुरुत्व कारण तो है, परंतु गुरुत्व के साथ में उसमें और भी कारण जुड़ जाते हैं, वेग जुड़ जाता है, एक वेग गुण है, वेग जुड़ जाता है। माने प्रारंभिक क्षण से जब प्रारंभिक क्षण में पतन होता है तो जो पतन रूपी जो क्रिया होती है आरंभिक, वो क्या है कि वेग पैदा कर देती है, उस वेग से फिर नीचे को और गिरता है और गिरता है और गिरता है वेग से, ठीक है। तो वेग के कारण से, अब इतना तो आपको समझ में आ गया, ठीक है। अब मैं यहां पर गोविंद प्रसाद जी ने बहुत अच्छी थोड़े सी कुछ बातें उठाई हैं, मैं उन्हीं की भाषा में पढ़ करके आपको समझा देता हूं, ठीक है।
यहाँ पर इन्होंने एक शंका उठाई कि गुरुत्व का आश्रय बताते हैं, पृथ्वी और जल बता दिया। मैं गुरुत्व गुण कहाँ रहता है? पार्थिव पदार्थों में और जलीय पदार्थों में। गुरुत्व पृथ्वी और जल में रहता है। अब यहाँ पर एक प्रश्न सा अपनी तरफ़ से उठा रहे हैं। यद्यपि उल्का, अग्नि कणिका आदि तेजस पदार्थ माने आग्नेय पदार्थ भी गिरते हैं, आकाश से बिजली गिरती है। क्या गिरती है? आकाश से बिजली गिरती है, कभी उल्का गिरते हैं चमकते हुए, ठीक है। तथापि फिर कहते हैं तथापि वहाँ पर तेज के साथ जो अग्नि के जो उल्का गिरते हैं वो क्या है? केवल अग्नि नहीं है, उसमें सम्मिलित मिला हुआ जो पार्थिव पदार्थ है, जो पार्थिव भाग है उसके अंदर, उस पार्थिव भाग में जो गुरुत्व है, उस गुरुत्व के कारण से वो नीचे को उल्का आदि आते हैं। अग्नि नीचे को नहीं आ सकती, ठीक है। तो गुरुत्व के ही उनके पतन में कारण होता है। कोई व्यक्ति प्रश्न करने लगे जी उल्का आदि गिरते हैं, ठीक है, तो वो कैसे गिरते हैं? वो तो अग्नि है। नहीं, कह रहे हैं उल्का आदि गिरते हैं, उसमें पार्थिव भाग में मिला होता है, उस पार्थिव भाग में जो गुरुत्व होता है उसके कारण से वो हमें अग्नि नीचे गिरती हुई दिखाई देती है। अब अब यहाँ पर इन्होंने आगे कहा कि पतन क्रिया में, तो गिरना क्रिया में संयोग, वेग, प्रयत्न आदि प्रतिबंधक होते हैं। प्रतिबंधक माने बाधक होते हैं। अब देखिएगा कैसे, मैं इसको यहाँ पर फेंक रहा हूँ, ऐसे आगे फेंक रहा हूँ, तो इसका मतलब यहाँ से फेंक रहा हूँ तो ये यहीं गिरनी चाहिए थी, नीचे को गिरनी चाहिए थी, ये आगे को क्यों जा रही है? भाई हम इसको फेंक रहे हैं तो आगे को जा रही है, ध्यान रखिएगा भाई, इसके अंदर गुरुत्व है तो ये आगे को क्यों जा रही है, यहीं गिरनी चाहिए, मैं फेंकता हूँ तो कहते हैं नहीं, इस गिरना पतन क्रिया जो होनी चाहिए उसके बाधक माने उसमें बाधा उत्पन्न करने वाले क्या है? संयोग। संयोग का अर्थ है, मानिएगा वृक्ष की डाली पर फल लगा हुआ है, क्या है? वृक्ष की डाली पर फल लगा हुआ है, ये मानिएगा, ये ये मैंने वृक्ष बना दिया एक, ये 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 शाखाएँ, यहाँ पर ये शाखा है, यहाँ पर एक फल लगा है ये, ठीक है, ये फल लगा है यहाँ पर। अब इस फल, ये फल नीचे को नहीं गिर रहा है, अब हम कहेंगे ये तो पार्थिव पदार्थ है, ये नीचे को गिरना चाहिए गिरना चाहिए। तो इसका उत्तर यहाँ पर दिया कि ये जो पतन क्रिया में, पतन क्रिया को रोकने में क्या होते संयोग। डाली और फल के बीच में जो डंडी है, इसका संयोग ये कर रही है, ये जोड़ के रखी हुई है। जैसे ही हम संयोग विभाग कर देंगे तो फल झट से नीचे गिरने लगेगा। तो वही कह रहे हैं, संयोग क्या है? ये प्रतिबाधक, बाधक है उसका, पतन क्रिया का। गुरुत्व के कारण से जो पतन क्रिया हो रही है, उस पतन क्रिया को ये जो यदि संयोग अच्छा मज़बूत है तो वो रोक देता है। जब तक संयोग, जैसे ही वियोग होता है वैसे ही गुरुत्व के कारण से वस्तु नीचे आ जाती है। यह बात भी याद रखनी चाहिए, जैसे कि वृक्ष की शाखा से अलग हुआ फल भूमि पर गिरता है तो पतन का कारण गुरुत्व उस फल में पहले से ही विद्यमान ही है। गुरुत्व माने गुरुत्व फल के अंदर पहले से विद्यमान है। अब आप कहेंगे कि पेड़ क्यों नहीं गिरता? पेड़ भी तो, पेड़ भी उसके पार्थिव अंश का ही है। तो पेड़ भी, पेड़ का भी जड़ों से ज़मीन के साथ में संयोग है, इसलिए नहीं गिर रहा। यदि जड़ों से उसकी मिट्टी हटा दी जाए तो धड़ाम गिर जाएगा वृक्ष, गिर जाएगा, गिर जाएगा। वही कह रहे हैं आगे, विद्यमान है। अब ये प्रश्न हो सकता है कि जब से जब से उस शाखा में फल लगा है तब से ही उसमें गुरुत्व है, तो वह गिरता क्यों नहीं? तो सुनिए, इसके न गिरने का कारण है मज़बूत संयोग डाली के साथ में, अर्थात फल में गुरुत्व होते हुए भी फल का शाखा के साथ मज़बूत संयोग ही उस फल को, माने उस फल में गुरुत्व के पतन क्रिया को बचाता है, रोकता है। अतः संयोग पतन का प्रतिबंधक है, बाधक है, अवरोधक है। जब वायु, पक्षी, दंड आदि से ताड़न आदि के द्वारा उस शाखा से संयोग नष्ट हो जाता है, फल लटका उसमें डंडा मार दिया अथवा पक्षी ने काट दिया अथवा तेज वायु आई उससे उसका संयोग टूट गया, खत्म हो गया, तो फल नीचे ही गिर जाता है। हाँ, तो उस शाखा संयोग नष्ट हो जाता है, अर्थात ढीला पड़ जाता है, तो तत्काल उस फल में पहले से विद्यमान जो गुरुत्व है, भारीपन है, उस फल में पतन क्रिया उत्पन्न करता है।
इसी तरह धनुष से प्रयुक्त बाण में वेग ही पतन क्रिया को रोकता है। हम धनुष पर डोरी चढ़ा करके बाण लगा करके फेंकते हैं तो वो बाण है, बाण आगे को जाता है, नीचे नहीं गिरता, बहुत दूर तक आगे जाता है। किस कारण से जाता गिरता क्यों नहीं है? क्योंकि उसके गुरुत्व के द्वारा पतन क्रिया को उसका जो वेग है वो रोक देता है। जैसे ही वेग खत्म हो जाता है तो वो बाण नीचे गिरता है, नीचे गिरता है। वेग जैसे ही कम हो जाता है वैसे वैसे बाण नीचे को गिरता चला आता है। जब तक तेज वेग रहता है तब तक तो वो वो सीधा सीधा जाता है बाण। वही कह रहे हैं। तो उत्पन्न वेग ही पतन क्रिया को रोकता है, अतः दूर तक बाण चला जाता है। जब उसका वेग कम हो जाता है या नष्ट हो जाता है तब वही गुरुत्व ही बाण को शीघ्र गिरा देता है नीचे। इसी तरह पक्षियों के द्वारा अपने पंखों से किया गया प्रयत्न, पक्षी आकाश में उड़ते रहते हैं, उनके अंदर भी गुरुत्व है, गिरते क्यों नहीं? क्योंकि वो पंखों के माध्यम से क्या कर रहे हैं? प्रयत्न कर रहे हैं, प्रयत्न कर रहे हैं। तो प्रयत्न के माध्यम से ही पक्षियों का भूमि पतन नहीं होता है। तो पक्षियों का पंखों के द्वारा चला करके जो प्रयत्न उत्पन्न किया जाता है वो प्रयत्न ही गुरुत्व की पतन क्रिया को रोकता है। यदि पंख चलना बंद कर दे, पंखों का प्रयत्न बंद हो जाएगा तो झट से पक्षी नीचे आ जाते हैं। यही बात विमान आदि के विषय में भी समझनी चाहिए। जो एरोप्लेन उड़ते हैं तो उसमें भी उसमें भी पंखे आदि चलाए जाते हैं, तब वो निरंतर यदि पंखे आदि चलाना का रूप प्रयत्न बंद कर दिया जाए तो जहाज जो एरोप्लेन है धड़ धड़ाम नीचे आ जाएगा। ठीक है। तो इनका कहना है कि इनका कहना है कि जो पार्थ जो वस्तु पार्थिव वस्तुएं, क्या पार्थिव वस्तुएं और जलीय वस्तुएं के अंदर जो पतन क्रिया होती है उस प्राथमिक पतन क्रिया का माने प्रारंभिक पतन क्रिया का जो असमवायी कारण होता है उसी को गुरुत्व कहते हैं। बाद में जो प्रारंभिक के बाद में जो दूसरी, तीसरी, चौथी, पांचवी जो पतन क्रिया होती है उसमें गुरुत्व भी कारण होता है और फिर उस पतन से उत्पन्न वेग वेग अथवा किसी अन्य का संयोग वो भी कारण बन जाते हैं। इसलिए उन अन्य वेग आदि में ये गुरुत्व का लक्षण ना चला जाए, इसलिए यहाँ पर आदि पद आद्य पद को रखा है कि सबसे पहले किसी में पतन क्रिया होती है तो उसका कारण ही गुरुत्व होता है, तब कोई वेग आदि नहीं होता है।
चलिएगा, बहुत आपको समझ में आया होगा, कक्षा बड़ी थी, विषय भी थोड़ा जटिल था, परंतु अभी ध्यान रखेंगे, इतना समझ लीजिएगा, असमवायी कारण आपको अभी समझ में नहीं आया तो ये तो वास्तव में आगे पढ़ाया जाना है, तो आगे आपको पूरा समझ में आएगा। चलिएगा, सर्वेभ्यो नमः।